Hello everyone, welcome back to the channel Last Minute Revision with RSM and here I am back with another video. So आज हम डिस्कस करने वाले हैं एक इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में एंड इंपॉर्टेंट टॉपिक मैं इसलिए कह रहा हूँ बिकॉज ये टॉपिक बहुत सारे स्टूडेंट्स को डिफिकल्ट जाता है। आधे स्टूडेंट्स को तो इसका कंसेप्ट ही पता नहीं चलता है और कुछ स्टूडेंट्स तो थोड़ा बहुत कर लेते हैं, उनको इस पूरे चैप्टर में ऐड कौन सी चीजें करनी है और लेस कौन सी चीजें करनी है उसमें कंफ्यूजन रहता है। तो हम बात करने वाले हैं आज के लेक्चर में reconciliation of cost and financial statement, जो आपके costing का टॉपिक है। इसी का एक बेस टॉपिक इलेवेंथ स्टैंडर्ड में था बीआरएस बैंक Reconciliation स्टेटमेंट। तो यूजुअली Reconciliation हम क्यों करते हैं? Reconciliation बेसिकली हम इसीलिए करते हैं कि costing के प्रॉफिट में और फाइनेंशियल के प्रॉफिट में कुछ डिफरेंस है। तो ये जो डिफरेंस आता है costing और फाइनेंशियल के प्रॉफिट्स में, उसमें कुछ पॉइंट्स होते हैं और वो पॉइंट्स को हम एड बैक करते हैं और कुछ पॉइंट्स को हम लेस करते हैं। तो अभी आज के शॉर्ट्स में हम डिस्कस करेंगे कि कौन से पॉइंट्स ऐड करने होते हैं और कौन से पॉइंट्स लेस करने होते हैं। हम बाहर नहीं करते हैं, आपको पता है मेरा स्टाइल, मैं आपको कुछ शॉर्टकट बताता हूं, अगर वो शॉर्टकट्स आप याद रखोगे तो आपका कभी भी कोई सिली मिस्टेक नहीं होगा। तो किस तरीके से ऐड वाले पॉइंट्स, किस तरीके से लेस वाले पॉइंट्स, सारी चीजें डिस्कस करेंगे, लास्ट तक बने रहे। और अगर आप पहली बार मेरा वीडियो देख रहे हैं तो subscribe कर ले, बिकॉज ऐसे ही शॉर्टकट वाले वीडियो आपको इस चैनल पे मिलते रहेंगे जिसके बेसिस पे आपकी एग्जाम में सिली मिस्टेक नहीं होगी। तो Reconciliation के लिए शॉर्टकट किस तरीके से याद रखे, सिंपल लॉजिक बताऊंगा और वो ही कर लो। ऐड क्या करना है कभी रॉन्ग नहीं होगा, लेस क्या करना है कभी भी रॉन्ग आपका नहीं होगा। एक दो चार एग्जाम्पल भी लेंगे ताकि आपको ऐड लेस पता चले। तो स्क्रीन शेयर कर रहा हूं, ध्यान से समझे। अब ध्यान से समझना, पहले कुछ रूल बताता हूं ताकि रूल अगर समझ में आए तो that will be very much easy. अगर हम एक्सपेंसेस की बात करें तो everybody knows whenever expenses are more profit is less. जब कभी भी आपका एक्सपेंसेस बढ़ता है तब प्रॉफिट क्या होता है, कम होता है। और अगर आपका एक्सपेंसेस कम होता है तो प्रॉफिट क्या होता है, ज्यादा होता है, प्रॉफिट बढ़ता है। ठीक है, इसका ही कंसेप्ट इनकम के साथ अगर करें तो इनकम जब बढ़ेगा तब प्रॉफिट भी बढ़ेगा और इनकम जब कम होगा तब प्रॉफिट भी कम होगा। ठीक है, ये रूल्स तो मैं आपको बता रहा हूं इसलिए कि आपको पता होने चाहिए, लेकिन हम लोग रूल से सॉल्व नहीं करने वाले, हम शॉर्टकट से सॉल्व करने वाले। से फॉर एग्जाम्पल आपका पहला पॉइंट है डायरेक्ट मटेरियल्स। यहाँ पे मैं कॉस्ट लिखता हूँ, यहाँ पे मैं Finance लिखता हूँ और यहाँ पे हम डिफरेंस लिखते हैं। आपको पता होगा इस चैप्टर में हम डिफरेंस टेबल बनाते हैं। ठीक है, बहुत ही सिंपल। समझो costing में हमारा बीस हजार है, ठीक है, Finance में हमारा तीस हजार है, तो डिफरेंस कितना आएगा आपका टेन थाउजेंड। costing में कितना है ट्वेंटी, Finance में थर्टी, तो डिफरेंस कितना टेन। पहले लॉजिक से पढ़ते हैं फिर शॉर्टकट बताता हूँ। देखो costing में आपका एक्सपेंसेस क्या है, costing में एक्सपेंसेस क्या है, कम है।
costing में एक्सपेंसेस कम तो costing का प्रॉफिट क्या होगा? costing में अगर एक्सपेंसेस कम तो costing का प्रॉफिट ज्यादा होगा, मतलब costing का प्रॉफिट ज्यादा हो गया Finance के प्रॉफिट से। तो हम क्या करेंगे, हम अगर costing से Finance जा रहे हैं, मतलब हम costing टू Finance का प्रॉफिट में जा रहे हैं, या फिर हम costing के प्रॉफिट से Finance के प्रॉफिट तक जा रहे हैं, तो हमें इस पॉइंट को क्या करना पड़ेगा। देखो ये costing है और Finance है, ठीक है, मैं आपको यहाँ पे लिख के बताता हूँ। costing का प्रॉफिट क्या हुआ, costing में एक्सपेंसेस क्या हुआ, costing में एक्सपेंसेस कम है ना Finance से, तो अगर costing में एक्सपेंसेस कम तो costing का प्रॉफिट क्या हुआ, बढ़ गया। तो अभी हमको क्या करना पड़ेगा, देखो ये costing और Finance ना दोनों साथ में रहते हैं हमेशा। अभी क्या हो गया, अगर costing का प्रॉफिट बढ़ गया तो costing क्या चला गया, ऊपर चला गया, Finance नीचे ही रह गया। हम लोग हमेशा costing टू Finance जाते हैं, इसलिए इसको हमको नीचे लाना पड़ेगा, तो हम लेस करेंगे। ये लॉजिकली कैलकुलेशन है। अभी एक शॉर्टकट, आपको शॉर्टकट बताता हूँ, ध्यान से समझना, बहुत ही सिंपल है। क्या करना है, अगर costing में कम अमाउंट रहेगी, ठीक है, यहाँ पे लिखता हूं मैं, अगर हमारे पास costing में लेस अमाउंट रहेगी, लेस अमाउंट मतलब छोटी अमाउंट कंपेयर टू Finance, अगर costing में हमारी अमाउंट कम रहेगी तो हम क्या करेंगे, हम करेंगे लेस। हम क्या करेंगे, हम लेस करेंगे। देखो costing में कम अमाउंट है तो हम क्या करेंगे, लेस करेंगे। इस पॉइंट को लेस करना है, बहुत ही सिंपल, बाकी कुछ देखने का ही नहीं, फिर आपका रॉन्ग कभी होगा नहीं। costing में कम अमाउंट है तो लेस करने का। अग-, अगला एक एग्जांपल लेते हैं अभी बड़ी अमाउंट के साथ, फैक्ट्री ओवरहेड्स, ठीक है। फैक्ट्री ओवरहेड से फॉर एग्जांपल costing में फिफ्टी थाउजेंड है, Finance में सिक्सटी थाउजेंड है, again the difference is ten thousand. अभी आपको रूल पता चला होगा तो शॉर्टकट कर सकते हो। कैसे रूल है, देखो costing में फिफ्टी है, Finance में सिक्सटी है, costing में कितना है, फिफ्टी है, Finance में सिक्सटी है। कहाँ पे अमाउंट कम है, costing में क्या है, कम है कि ज्यादा है, costing में कम है। अगर costing में अमाउंट कम रहेगी, एक्सपेंस कम रहेगा, तो costing का प्रॉफिट ज्यादा रहेगा, तो इसको भी हम क्या करेंगे, लेस करेंगे। चलो और एक पॉइंट लेते हैं, सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन ओवरहेड्स। हमारा समझो यहाँ पे फोर्टी थाउजेंड है और यहाँ पे हमारा थर्टी थाउजेंड है। अब ध्यान से देखो, costing में अमाउंट क्या है, costing में अमाउंट ज्यादा है कंपेयर टू Finance. Costing में अगर अमाउंट ज्यादा रहेगी तो costing में एक्सपेंस ज्यादा रहेगा, तो costing का प्रॉफिट कम होगा, तो costing नीचे चला जाएगा। तो इसलिए क्या करना है आपको, इसको दस हजार ही आएगा, दस हजार को क्या करना है, add करना है। तो आपको रूल क्या याद रखना है, रूल आपको याद रखना है, अगर costing में कम अमाउंट दिखे तो लेस करना है, शॉर्टकट। अगर costing में ज्यादा अमाउंट दिखे तो क्या करना है, add करना है। This is the rule for expenses. ये रूल किसके लिए है, एक्सपेंसेस के लिए। मैं सारे पॉइंट्स लूंगा। अभी एक पॉइंट आया समझो rent received, that is an income, और आपको पता है costing में हम इनकम रिकॉर्ड नहीं करते हैं, we are recording only expenses. एक सेल्स हमारे लिए पॉइंट होता है, बाकी सारे एक्सपेंसेस होते हैं जिसको हम ओवरहेड्स कहते हैं।
तो ये पॉइंट costing में नहीं है और Finance में से फॉर एग्जांपल दिया है ट्वेंटी थाउजेंड, तो अगर यहाँ पे नहीं है, यहाँ पे ट्वेंटी थाउजेंड है, तो आपका डिफरेंस भी कितना आएगा, ट्वेंटी थाउजेंड। अब rent received is an income और expense, yes it is an income. तो इनकम का तो लॉजिक बहुत सिंपल है, इनकम बढ़ता है तो प्रॉफिट भी बढ़ता है, तो इनकम बढ़ गया तो प्रॉफिट भी बढ़ेगा, तो costing में क्या करेंगे हम, इसको add कर लेंगे। बहुत सिंपल है, add कर लेंगे। वैसा ही एक पॉइंट समझो आया प्रिलिमिनरी एक्सपेंसेस, ठीक है, प्रिलिमिनरी एक्सपेंस यहाँ पे कुछ भी नहीं है, यहाँ पे है फाइव थाउजेंड, तो अगर इनकम add होगा तो एक्सपेंसेस क्या होगा, लेस होगा। बहुत ही सिंपल है। तो I hope कि आपको ये शॉर्टकट पता चला होगा कि अगर costing में बड़ा अमाउंट है, अगर costing में बड़ा अमाउंट है तो आपको क्या करना है, add करना है, और अगर costing में छोटा अमाउंट है तो आपको क्या करना है, लेस करना है। ये शॉर्टकट अप्लाई करें, आपका Reconciliation का कभी भी add लेस का जो प्रॉब्लम होता है स्टूडेंट्स को वो नहीं होगा। I hope आपको ये सेशन समझ में आया है, इंटरेस्टिंग लगा है। अगर आपको इसमें से कुछ सीखने मिला है तो वीडियो को लाइक कर सकते हो आप, और चैनल पे पहली बार आओ तो subscribe भी कर लो ताकि ऐसे ही वीडियोस आपको इस चैनल पे मिलते रहेंगे। Thank you very much all of you, bye bye.